Friends, आज का जो वीडियो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि आप रिसेंटली एक laptop एंड डेस्कटॉप को परचेस किया, उस laptop एंड डेस्कटॉप में windows 11 चल रहा है और टाइम के साथ साथ आपका जो विंडोज है वो धीरे धीरे करके स्लो हो रहा है, हैंग कर रहा है आपका pc. आपका pc में एसएसडी है, एंटीवायरस भी है, मगर फिर भी आपका pc धीरे धीरे करके स्लो हो रहा है। परचेस करने का टाइम उसका जो स्पीड था वो स्पीड अभी नहीं है। तो ये बेसिकली होता है आपका pc में जो रैम है वो रैम का जो कैश मेमोरी है वो धीरे धीरे करके भर जाता है। तो विद इन सेवन डेज में आपका जो pc का रैम है उसका जो कैश मेमोरी है उसको क्लीन करते रहना चाहिए, नहीं तो आपका pc हैंग करेगा और स्लो हो जाएगा। तो कैसे आप आपका pc का जो रैम का कैश मेमोरी है उसको क्लीन कर सकते हैं, चलो आज मैं यहाँ पर इस वीडियो में दिखाता हूँ। देखो फ्रेंड्स, अभी मैं मेरा laptop में आ गया। इस laptop में windows 11 चल रहा है। ज़्यादातर pc में अभी windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है। windows 10 पे भी आप एट ट्रिक्स को यूज़ कर सकते हो। चलो मैं यहाँ पर दिखाता हूँ इस pc का जो ये जो laptop है, इस laptop का जो रैम का कैश मेमोरी है वो कितना है, मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। फर्स्ट देखो यहाँ पर राइट क्लिक और टास्क बार में चले जाओ। तो यहाँ पर मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ, यहाँ पर performance सेक्शन में यहाँ पर मेमोरी जो रैम है, रैम सेक्शन में मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर जो कैश मेमोरी है आप यहाँ पर देख सकते हो टू पॉइंट थ्री जीबी दिखा रहे हैं। मेरे एट जीबी रैम से टू पॉइंट टू जीबी यूज हो रहा है, हर वक्त यूज हो रहा है। तो मेरा pc का जो performance है धीरे धीरे करके स्लो हो गया। इसको एमबी में मुझे कन्वर्ट करना है, इसको पूरी तरह से क्लीन करना है। तो कैसे मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो अभी जाके आपको pc का टास्क मैनेजर में चले जाओ और टास्क मैनेजर जाने के बाद यहाँ पर performance सेक्शन में मेमोरी सेक्शन में चले जाओ। वहाँ पर ये आपका, आपका pc का रैम का कैश मेमोरी देख सकते हो कितना भर गया। इसको पूरी तरह से क्लीन करना होगा, नहीं तो आपका pc स्लो करके रन करेगा। देखिए यहाँ पर इसको मुझे क्लीन करने के लिए क्या कुछ करना होगा मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। फर्स्ट आप कोई भी ब्राउजर में चले जाओ, ब्राउजर को ओपन कर लो, कोई भी ब्राउजर। देखिए यहाँ पर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना होगा, यहाँ पर RAM, RAM map M A P download, D O W N L O A D, just आप लिखो रैम मैप डाउनलोड, और यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड होगा। ये पूरी तरह से माइक्रोसॉफ्ट का साइट से ये पूरी तरह से डाउनलोड होगा। चलो मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ। रैम मैप डाउनलोड यहाँ पर मैं क्लिक किया, देखो यहाँ पर ये पूरी तरह से माइक्रोसॉफ्ट का सॉफ्टवेयर है रैम का कैश मेमोरी क्लीन करने के लिए। देखो यहाँ पर मैं माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के साथ साथ देखो यहाँ पर ऐसे करके इंटरफेस आ जाएगा वी वन जीरो सिक्स वन अभी ये चल रहा है। तो अगर आप इस वीडियो को सिक्स मंथ बाद में देखते हो ना तो यहाँ पर ये जो नंबर है चेंज हो जाएगा, ये अपडेट वर्जन आ जाएगा। अभी यहाँ पर चल रहा है करंट वर्जन भी वन पॉइंट सिक्स वन, ये वर्जन चल रहा है। चलो यहाँ पर मैं डाउनलोड करने का कोशिश करता हूँ, इसको मैं यहाँ पर क्लिक किया और क्लिक करने के साथ साथ ये पूरी तरह से डाउनलोड हो गया। देखो यहाँ पर मैं डाउनलोड सेक्शन में जाके मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ और डाउनलोड सेक्शन में आने के बाद यहाँ पर देखो ये पूरी तरह से डाउनलोड हो गया। यहाँ पर शो इन फोल्डर में करता हूँ और शो इन फोल्डर में करने के बाद देखो यहाँ पर रैम ऐप ऐसे करके आ गया इंटरफेस। चलो यहाँ पर जो इस ये रैम ऐप है इसको राइट क्लिक करो और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लो इसको। देखो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट ऑल है, यहाँ पर मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। देखो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करने के बाद एक्सट्रैक्ट यहाँ पर ही होगा।
मैं यहाँ पर इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया। देखो यहाँ पर ऐसे करके इंटरफेस आ जाएगा। रैम मैप जो फर्स्ट पहले वाला ऑप्शन है, इसको आप डबल क्लिक कर लो और डबल क्लिक करने के साथ साथ ये पूरी तरह से आपका pc में इंस्टॉल हो जाएगा। देखो यहाँ पर ऐसे करके आ गया। मैं यहाँ पर एग्री कर देता हूँ, कुछ नहीं बोलना होगा। देखो यहाँ पर ऐसे करके इंटरफेस आ गया। आपका रैम का कैश मेमोरी कितना सारा कुछ है वो सारा कुछ मेजर कर लिया। देखो यहाँ पर ऐसा करके इंटरफेस आ गया। अभी मैं यहाँ पर फिर से टास्क मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ और जो जो मेरा रैम का कैश मेमोरी है वो भी मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। यहाँ पर परफॉर्मेंस सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर रैम, रैम का कैश मेमोरी अभी 1.8 चल रहा है। देखो यहाँ पर 1.8 चल रहा है, आप अच्छे से देख सकते हो 1.8 चल रहा है। इसको क्लीन करने के लिए मुझे क्या कुछ करना होगा, मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करूँ। देखिए यहाँ पे एम्प्टी जो सेक्शन है, इस एम्प्टी सेक्शन में क्लिक करो और एम्प्टी स्टैंड बाय लिस्ट यहाँ पर क्लिक कर लो। और इसको क्लिक करने के साथ साथ देखो यहाँ पर ये एम बी में आ गया। ये जो कैश मेमोरी है पूरी तरह से एम बी में आ गया। पहले ये फिर से आप ऐसे कर सकते हो एम्प्टी कैश मेमोरी लिस्ट। देखो यहाँ पर ये पूरी तरह से एम बी में आ गया। देखो यहाँ पर पूरी तरह से एम बी में आ गया। पहले जी बी था, अभी एम बी में आ गया। रैम का जो कैश मेमोरी है इसको मैं पूरी तरह से क्लीन अप कर दिया। सो विद इन सेवन डेज में एक बार आपका pc का जो रैम है, उस रैम का जो कैश मेमोरी है उसको ऐसे करके आप क्लीन कर सकते हो। आपका pc हैंग नहीं करेगा, आपका pc का जो स्पीड है वो सही रहेगा। सो फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ पर इस वीडियो में देखने की कोशिश की कि आपका जो pc है उस pc का जो रैम है, रैम का कैश मेमोरी आप कैसे क्लीन अप कर सकते हो। ये बहुत ही नेसेसरी है। सो आज चलते हैं, हम मिलते हैं बहुत जल्द कोई नया वाला वीडियो में। तो today okay, take care, good bye, tata, thank you.